paneer ki sabji को बच्चे से लेकर बड़े सभी पसंद करते हैं, क्योंकि इसका स्वाद लाजवाब होता है। इसके बिना तो हर पार्टी और फंक्शन अधूरा माना जाता है। तो आज मैं आपके लिए मलाई काजू पनीर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको भी बहुत पसंद आएगा।
नमस्ते दोस्तों, Bhanuja the Homemaker में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी वीडियो शुरू करते हैं।
इसके लिए मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसे चौकोर टुकड़ों में मैंने काट लिया है, और दो कटे हुए टमाटर, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट लिया है, चार पाँच लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने लिया है। चार प्याज को मैंने बारीक काट लिया है।
आधा कटोरी मैंने दूध की मलाई ली है और सात आठ काजू को मैंने पहले भिगो दिया था पानी में। अब इसे एक मिक्सी जार में डाल करके इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है। अब एक कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें दो टेबलस्पून सरसों तेल डालेंगे। आप इसके बदले घी या रिफाइंड भी ले सकती हैं। जब ये गर्म हो जाए इसे अच्छी तरह से फैला देते हैं।
ताकि पनीर चिपके नहीं। अब हम पनीर को इसमें सब डाल देंगे पनीर को। आप पनीर को तल के भी निकाल सकती हैं, लेकिन मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ एक ही बार में डाल करके। इस तरह से उलटते पलटते हुए हम पनीर को हल्का लाल हो, होने पर निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं दो टेबलस्पून और तेल डाल दूँगी, सरसों का तेल। और जब ये गर्म हो जाए तो इसमें प्याज डाल दूँगी। अब इसे थोड़ी देर भूनेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें कटे हुए लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को डाल देंगे और इसे चलाते हुए हल्का गुलाबी भून लेंगे। जब ये हल्का गुलाबी हो जाए तभी हम इसमें मसाले मिलाएंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर मैंने डाला है। अब इसे थोड़ा देर भूनने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और इसे भी लगातार चलाते हुए टमाटर के सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। अब इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। ये काजू जो हमने पीसा है उसी का पानी है। अब इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इस तरह से टमाटर के सॉफ्ट होने तक। अब इसमें हम मलाई डाल देंगे।
और इसे अच्छी तरह से मिला करके इसे भी थोड़ी देर भूनेंगे जब तक ले कढ़ाई से तेल अलग न होने लगे। अब इसमें हम काजू भी डाल देंगे, काजू का पेस्ट जो हमने पीस करके तैयार किया था। अब इसे भी हम लगातार चलाते हुए थोड़ी देर भूनेंगे। ये देखिए कढ़ाई से तेल छोड़ने लगा है तो हम इसमें पनीर डाल देंगे, तला हुआ पनीर जिसे हमने सेलो फ्राई किया था। अब इसे भी मिला लेंगे। अब हम इसमें दो हरी इलायची और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा इसे कूट लेंगे। अगर आपके पास गरम मसाला पाउडर है तो आप उसे भी डाल सकती हैं। अब इसे लगातार चलाते हुए अब हम इसमें आवश्यकता के अनुसार पानी डाल देंगे। अगर आप ग्रेवी रखना चाहती हैं तो आप उसी अनुसार पानी डालें, लेकिन ये थोड़ा सा ठीक ही अच्छा लगता है तो इसीलिए पानी अपने हिसाब से डालें। अभी हम ढक्कन लगा करके थोड़ी देर इसे ढक देंगे ताकि जो पनीर है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी पनीर में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी मैंने क्रश करके डाल दिया है, इसे इस स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा सा धनिया पत्ता कटा हुआ मैंने डाल दिया है। ये देखिए ये कितना अच्छा और लाजवाब पनीर, काजू पनीर की सब्ज़ी तैयार हो गया है। अभी हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और धनिया पत्ता से गार्निश कर लेते हैं। और थोड़ा सा काजू मैंने इसके ऊपर गार्निश कर लिया है। ये देखिए अब ये हमारा काजू पनीर का सब्ज़ी तैयार हो गया है। आप भी इसे ज़रूर बनाएं, ये आपको भी बहुत पसंद आएगा। इसे बच्चे से लेकर सभी बहुत पसंद करते हैं मेरे यहाँ तो। आपके घर में भी बच्चे और बड़े सभी बहुत पसंद करेंगे, तो आप भी इसे ज़रूर बना सकती हैं।
वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और आप मुझे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम और ब्लॉग साइट पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। धन्यवाद।